बाइबल के अनुसार, पाल्म संडे क्या होता है? एट पाल्म संडे को गुड फ्राइडे से पहले मनाया जाता है। दो पाल्म संडे को खजूर का रविवार भी कहते हैं। तीन पाल्म संडे को विजय का रविवार भी कहा जाता है। चार यह दिन यीशु मसीह के कार्य का अंतिम हफ्ता है पांच यीशु मसीह जो करने आये थे उसमें उन्होंने विजय प्राप्त कर ली थी चै यह दिन जै जैकार या होशाना का दिन होता है साथ राजाओं के राजा ने नम्र होकर गधे पर बैठ कर यात्रा की आठ पालम संडे भविश्यवानी को पूरा करता है नौ जकर्याह नौ नौ के अनुसार भविश्यवानी पूरी हुई डैन पालम संडे के बाद यीशु मसीह को बदनाम और सूली पर लटकाया जाएगा अगर आप इस संदेश पर विश्वास करते हो तो कॉमेंट में आमीन लिखकर इसे एक व्यक्ति के साथ शेयर करें